करोड़ों मनुष्य इस धरती पर अभी भी पैदा हो रहे हैं। आपके भाई बहन भी पैदा हुए होंगे आपके साथ, आपकी मौसी के, आपके मामा के, आपकी चाची के, चार बच्चे, पांच बच्चे, जितने भी आप लोग भाई बहन हो, वो सारे के सारे भगवान की कथा या सत्संग या वेदांत सुनने के काबिल नहीं बने और आप ही केवल गुरुद्वार पर पहुंचे हो। इसका अर्थ तो यही होता है कि भगवान ने आपको पसंद कर लिया है, ईश्वर ने आपका चयन कर लिया है, भगवान ने आपको पसंद किया है। इसीलिए उन सारे चार या पांच भाई बहनों में आज भी करोड़ों लोग पैदा होते हैं, उसमें से मुट्ठी भर लोग धर्म के रास्ते पर चलते हैं। करोड़ों पैदा होते हैं, उसमें से लाखों धर्म के रास्ते पर चलते हैं। उन लाखों के चलने पर जो केवल मंदिर को ही धर्म समझते हैं, वो उस मूर्ति में अटक जाते हैं। कुछ हजारों हयात चलते फिरते उस मूर्ति के सामने अपना शीश नवाते हैं और गुरु दीक्षा लेते हैं, जो गुरु को भगवत तुल्य समझते हैं। लाखों करोड़ों पैदा होते, लाखों मंदिर तक पहुंचते, हजारों गुरुद्वार तक पहुंचते हैं, पर कुछ कुछ उसमें टिक जाते हैं जो सत्संग का श्रवण कर पाते हैं। उनमें से आप हो कुछ जिन्होंने परमात्मा ने आपका चयन किया है। इसका मतलब तो ये हुआ कि आपको पासपोर्ट तो मिल गया है कि आप कभी भी इसका वीजा लगवा सकते हो। जिसका पासपोर्ट ही नहीं बना है वो तो विदेश की यात्रा कर ही नहीं सकता, वो तो सोच भी नहीं सकता। कम से कम आप ये तो निश्चिंत हो ही कि जब भी भी आप साधन करके अपने उस टारगेट को फुलफिल करोगे, जब आप उस परीक्षा में उत्तीर्ण होगे, तब आप उस अलौकिक यात्रा में प्रविष्ट जरूर हो सकते हो, उसमें आपका चयन तो किया गया है। तो क्यों हम मनुष्य जन्म को व्यर्थ गंवाएं? कामनाओं का आत्यंतिक अभाव, कामनाओं का जितना अभाव होगा उतना ही दुखों की आत्यंतिक निवृत्ति होगी। वरना डंके की चोट पर शास्त्र कहते हैं, डंके की चोट पर संत कहते हैं कि मनुष्य के सुखों से लेकर ब्रह्मा तक के सुखों को यदि एक मनुष्य प्राप्त कर ले, एक मनुष्य के पास इंसान के वो समस्त सुख उपलब्ध हों, यहाँ तक कि ब्रह्मा तक के सारे के सारे सुख यदि उपलब्ध हों, तब भी भी जन्म मरण के चक्र से छूटने वाला कोई सुख उस व्यक्ति को प्राप्त नहीं होता, निश्चिंत आनंद उसको प्राप्त नहीं होता जब तक कि वो आत्मज्ञान में प्रवेश नहीं पाता। और ये अवधूत ने जैसे उसको कहा कि चल मेरे पीछे पीछे आ जा, ऐसे ही गुरु का सत्संग भी तो यही है कि आप अगर जन्मों से करोड़ों करोड़ों लोग आज भी मंदिर जाते हैं, लाखों लोग आज भी मंदिर जाते हैं, पर उन मंदिर जाने वालों की वो स्थिति नहीं है जो समझ एक सत्संग सुनने वाले की है। हम हरिद्वार जाते हैं, भगवे कपड़े पहने हुए लोग जो साधु वेश धारण करते हैं, उनके गले में गौमुखी है, दिन भर देखो तो आपको वो माला करते हुए नजर आएंगे, पर फिर भी आप यदि कोई सत्संग या कोई सूक्ष्म बात करो तो उनके पल्ले नहीं पड़ती। तो जो मति हमारे साधकों की ऊंची हुई है वो हजारों बार मंदिर में घंटी बजाने वाले की भी नहीं हो सकती। ये ज्ञान का परिणाम नहीं तो और क्या है। जो मति सूक्ष्म, और वैसे भी जो आप जैसे डॉक्टर डॉक्टरी पढ़ता है तो वो सूक्ष्म विषयों पर गहन चिंतन करता है, इसलिए डॉक्टर की बुद्धि ज़्यादा सूक्ष्म है। तो जब डॉक्टर डॉक्टरी करके बाहर निकलता है, क्लिनिक खोलता है, तो उसका पगार एक पटे वाले से ज़्यादा, एक टीचर से ज़्यादा होता है। जितना मनुष्य सूक्ष्मता पर विचार करता है उतनी ही उसकी कीमत बढ़ जाती है, चाहे लौकिक चाहे पर। तो परमात्मा तो सूक्ष्म से सूक्ष्म है, जहां से डॉक्टर पैदा होते हैं, जहां से वकील की वकालत की बुद्धि शुरू होती है, जहां कंप्यूटर का इंजीनियरिंग, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इंजीनियर क्या उसके आगे मायने रखता है। इतने सारे विज्ञानी मिलकर भी वो चीज़ नहीं बना सकते जो परमात्मा सूक्ष्मता परमात्मा की कृपा से बन जाती। पूरी सृष्टि ईश्वर की लीला मात्र है, तो वो परमात्मा सूक्ष्म है। उस परमात्मा को समझने, जानने, मानने के लिए मति भी सूक्ष्म चाहिए। तो जिसने सत्संग सुन लिया, जिसने सत्संग को समझ लिया या थोड़ा बहुत भी सत्संग को जीवन में आचरण में ला दिया, वो व्यक्ति उन मोटी बुद्धियों से तो हजार और लाख गुना श्रेष्ठ है जो केवल टन टन करके घंटी बजाते, क्योंकि उसमें सूक्ष्मता नहीं है। और परमात्मा को समझने के लिए मति सूक्ष्म चाहिए, इस सत्संग को समझने के लिए मति सूक्ष्म चाहिए। इसीलिए गुरु वो कृपा, गुरु की कृपा सबसे बड़ी कृपा क्यों मानी जाती है? क्योंकि जो गुरु सहज में आपकी यात्रा कराते हैं वो हजारों बार आपकी मंदिर में जाकर नहीं होती, हजारों जप करके नहीं होती, एक पैर पे तप करके आपकी वो यात्रा नहीं होती जो गुरु चुटकी में आपको पार करा देते हैं।
केवल एक चीज आड़े आती है, वो क्या है? आपका अहंकार। एक अहंकार ना हो, और इसी वो जो सिर है वैसे ही नारियल आपके सिर का प्रतीक है। सिर जब झुकाते हैं तो इसका मतलब ही हम कि हम आपको समर्पित करते हैं, हम अपना शीश आपके चरणों में झुकाते हैं कि हम आपकी आज्ञा का पालन करते हैं। तो ये जो सिर है वो अहंकार का प्रतीक है। तो जब तक अहंकार, वो चाहे शिष्य हो, चाहे साधक हो, चाहे विद्वान हो, चाहे पंडित हो, सबको एक ही चीज आड़े आती है अपनी उन्नति और आनंद में, वो है केवल अहंकार। तो जब हम अहंकार को निर्मूल करते हैं या जब हम अपना सिर गुरु के चरणों में नवाते हैं तो हम गुरु को श्रेष्ठ और अपने आप को शिष्यत्व में स्वीकार करते हैं, गुरु को उच्च पद पर और हम चरणों में अपने आप को बैठा पाते हैं। पर अगर ये वास्तव में हो जाए, हम ये केवल व्यवहार में करते हैं, जब वास्तव में हो जाए तब आनंद के प्रमाण पत्र की ओर या आनंद की ओर बढ़ने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोकती, कोई भी चीज आपको अप्रसन्न नहीं कर सकती। केवल हमारा अहंकार ही है जो मनुष्य को बार-बार दुखी, परेशान, कष्ट में, पीड़ा में डालता है। तो ये बात तो पक्की है कि जो चीज आप हजारों वर्ष, आज भी कई ऐसे आप कुंभ मेले में चले जाओगे ना, कई ऐसे अघोरी बाबा आप लोगों को मिलेंगे, देखना चाहोगे, जो छः छः महीना रेती में, रेत में गड़े पड़े होते हैं। उनका सिर रेत में होता है और धड़, शरीर धड़ रेती के बाहर होता है। जमीन में खड्डा खोद के अपना सिर डाल देते और जितने दिन कुंभ चलता है उतने दिन कुंभ में ऐसे ही रहते हैं। सांस कैसे लेते होंगे? ये उनकी प्राणायाम की कला है। आप तो शायद आधा मिनट, एक मिनट भी सांस नहीं रोक सकते, वो इतनी इतने दिन सांस रोक लेते हैं। पानी में कई कई घंटों बैठ जाते हैं, ऐसे ऐसे लोग भी हैं। हमने तो एक किसी योगी को देखा था, 110 साल की उम्र थी, लंबी सी दाढ़ी थी उनके, पैर से भी नीचे जा रही थी, और 110 साल की उम्र में एक पल पलक झपकाओ तो यहाँ खड़े, पलक झपकाओ तो पेड़ पर खड़े। इतना उनका हल्का फुल्का शरीर था कि उन्हें सिद्धि थी जैसे कि उड़ने की हो। तो मैंने उनसे पूछा भी कि आपके जीवन का अनुभव क्या है, तो उन्होंने मुझे एक ही चीज़ कही कि मैंने 40 साल एक सिद्धि पाने के लिए लगाए, दूसरे 40 साल दूसरी सिद्धि पाने के लिए लगाए, और मैं 25 साल का था तब घर छोड़ा था।
मतलब हो गए ना एक, 110 साल के आसपास हो गए होंगे। और जो जब कैलकुलेशन लगाया था उन्होंने अपना जो बताया था जीवन काल का समय, तो मुझे अंदाज़ा आया कि वो इस समय 110 साल के हैं। तो मैंने उन्हें पूछा कि आपके जीवन का अनुभव क्या, तो उन्होंने बताया कि 40 साल मैंने एक सिद्धि पाने में लगाया, 40 साल मैंने दूसरी सिद्धि पाने में लगाया। अब मुझे लगता है कि बिना ज्ञान के कहीं पर भी सार नहीं है, तो जिस रास्ते पर आप चल रहे हो अब उस रास्ते पर मैं चलने की कोशिश करता हूँ। इसका अर्थ ये है कि आप कितनी सिद्धि पालो, चाहे कितना ऐश्वर्य पालो, चाहे संसार का हो चाहे अलौकिक जगत का हो, जब तक कि आप ज्ञान के रास्ते पर नहीं चलते सारी सिद्धियां आपको जीरो ही लगेंगी, उसकी कीमत जीरो ही आंकी जाती है। नानक ने अपने बेटे से कहा, नानक का बेटा पल्ली पार जाना चाहता था, श्रीचंद नाम था। मल्लाह को बोला, नाविक को किए मेरे को उस पार जाना है, छोड़ दे। वो आखिरी फेरा था, बीच रास्ते पहुंच चुका था नाविक, तो उसने मना किया। उसने कहा कि मैं वापस नहीं आ सकता और अंधेरा हो जाएगा जब तक मैं पहुंचूंगा, फिर मुझे नाव भी बांधनी है, तो मैं वापस नहीं आ सकता। श्रीचंद को बहुत नाराज़गी हुई, बहुत गुस्सा आया कि मैं नानक का बेटा हूँ और मुझे मना कर रहा है, नाविक मना करता है। श्रीचंद ने अपनी सिद्धि का उपयोग किया और श्रीचंद नदी के पल्ली पार नदी पर पैदल उस नाव से पहले पहुंच गए। उनके देखते देखते तो नाविक ने उनकी इस सिद्धि को देखकर उनके चरणों में मस्तक नवाया कि महाराज मैं आपको पहचाना नहीं, आप तो बड़े सिद्ध महापुरुष लगते हैं और मेरा दुर्भाग्य कि मैं आपको इस नाव में नहीं ला पाया, पर अब से जब भी, भी मेरी नाव चलेगी, यदि आप खड़े हों तो पहले मेरी नाव आप ही को पार लगाएगी। वो घर गए, घर गए तो नानक जी से कहा कि मैंने आज, अ, वो नाविक ने मुझे ले जाने को मना किया, तो मैं ऐसे पानी पर चल के मैंने नदी पार कर ली। तो नानक ने सिर नीचे कर दिया। उन्हें लगा कि उन्हें मेरी सिद्धि पर खुशी नहीं हुई। तो नानक ने बोला कि तूने तो दो आने का काम किया, तूने जो काम किया वो दो आने से ज्यादा काम नहीं किया। श्रीचंद को समझ में नहीं आया कि ये क्या कह रहे। बोले यदि नाव आपको दो आने में पल्ली पार लगा सकती है तो आपने इतने साल की सिद्धि को दो आने से गंवाया क्यों?
इस सिद्धि को पाने के लिए आपको कई साल लग जाते हैं, कई वर्ष लग जाते हैं, और तूने मछली से ज्यादा क्या काम किया? मछलियां भी तो तैर लेती है। अगर तुम उड़ गए तो पक्षी भी तो आसमान में उड़ते हैं, क्या बड़ी बात है। अगर तुमने पक्षी के समान उड़ने की सिद्धि पाई तो, अगर जल पर चलने की सिद्धि पाई तो मछलियां भी तो तैरती है, क्या बड़ी बात हो गई। वो करो ना जो कोई नहीं कर सकता, वो करो ना जब आपकी प्रकृति दासी बनने को स्वीकार करती है, वो करो ना जिसके पीछे पीछे भगवान भी घूमने लगते हैं। तो सारी सिद्धियां एक तरफ, आपकी आत्मिक विश्रांति एक तरफ। आत्मिक विश्रांति का कुछ पल ही सही, पर वो पल आपको कई कई सिद्धियों से भी बढ़कर आनंदित करते हैं। आत्मसिद्धि से बढ़कर और कोई सिद्धि नहीं है, और उसका वीज़ा, उसका पासपोर्ट आपको मिला हुआ है, उसका सदुपयोग करना चाहिए, अहंकार का निर्मूलन करके।